नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में Vide एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़, अगर आप भी जानना चाहते हो कि Vide एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करें, Vide एप्लीकेशन के अंदर वीडियो कैसे बनाए, ये एप्लीकेशन है क्या, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइज़, सबसे पहले इसके लिए क्या करना होगा, प्ले स्टोर में जाके सबसे पहले तो आपको Vide एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना, ठीक है ना। तो यहाँ पर देख सकते हो Vide video status maker application को मैंने ऑलरेडी अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखा हुआ। आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद नीचे की साइड में आएंगे तो देख सकते हो फोर पॉइंट थ्री इसको स्टार मिले हुए, वन टी इसके रिव्यूज़ है और आप देख सकते हो रेटेड ट्वेल्व प्लस रेटेड है और पाँच लाख प्लस इसकी जो है डाउनलोडिंग है, आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है ना। अब गाइज ये भी बता देता हूँ कि ये एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है Vide Vide video status maker, यहाँ पर ये जो है स्टेटस मेकर एप्लीकेशन है, इसके अंदर आप वीडियो क्रिएट कर सकते हो, ठीक है ना, अपनी फ़ोटो से वीडियो बना सकते हो। तो कैसे वीडियो बनाएंगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एप्लीकेशन ओपन करेंगे। तो जैसे ही हम एप्लीकेशन ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर कुछ इस तरह से लोडिंग लेगा और यहाँ पर हमारे सामने जो एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी, ठीक है ना। तो Vide video status maker application का लोगो आ जाएगा। उसके बाद लोडिंग होने के बाद एप्लीकेशन हमारे सामने ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हो सबसे पहले तो यहाँ पर जो है वीपीएन का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है ना। अगर आप वीपीएन कनेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो, अगर नहीं करना तो यहाँ पर ऊपर की साइड में not now पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप not now पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐड शो होगी, तो आपको ऊपर की साइड से ऐड को क्लोज़ करना है, ठीक है ना। उसके बाद एग्री पे क्लिक करेंगे। एग्री पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। तो चलिए हम हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेते हैं, कंटेंट लैंग्वेज, और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है एप्लीकेशन का जो फर्स्ट यहाँ पर जो परमिशन आपके सामने आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए सेट कर देते हैं परमिशन को और अलाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमने परमिशन भी दे दी। अब यहाँ पर फिर से हम जो है स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर इसका प्रीमियम प्लान आ रहा है, हमारे सामने चार्ट आ रहा है, तो इसे हम यहाँ से क्लोज़ कर लेंगे। तो यहाँ से इसका जो प्रीमियम चार्ट है इसे हम यहाँ से क्लोज़ करेंगे। क्लोज़ करने के बाद यहाँ पर हमारे सामने जो है एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी, ठीक है ना। तो अब गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर इस तरह से हमारे सामने एप्लीकेशन आ चुकी है। अब गाइस यहाँ पर देख सकते हो जो बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। देख सकते हो यहाँ पर सबसे पहले वीडियो बनाने के लिए बहुत सारे टेम्पलेट आपके सामने शो कर रहे होंगे। तो पॉपुलर कैटेगरी है, डायमंड कैटेगरी है, बिट्स कैटेगरी है, मराठी कैटेगरी है, एटीट्यूड कैटेगरी है, ट्रेंडिंग कैटेगरी है, रील्स कैटेगरी है, मूवी, म्यूजिकल, बहुत सारी कैटेगरी अलग अलग आपको मिलेगी। इसमें से कोई भी कैटेगरी आप सेलेक्ट कर सकते हो, जिस कैटेगरी के रिलेटेड आपको वीडियो बनाने वो कैटेगरी यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है ना। तो चलिए एग्जांपल के लिए हम क्या करेंगे, पॉपुलर कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे और यहाँ यहाँ पर ये वाला जो टेम्पलेट है फर्स्ट वाला, ये सेकंड वाला, ये हम सेलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। तो हमने इसके ऊपर क्लिक किया। अब गाइस यहाँ पर ऐड आ रही है, ऐड को हम क्लोज करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले ये जो टेम्पलेट रहेगा हमारे सामने डाउनलोड होगा, ठीक है ना। तो डाउनलोड सक्सेसफुली हो चुका है, यहाँ से क्लोज करेंगे। देख सकते हो टेम्पलेट ओपन हो चुका है। अब गाइस हम क्या करेंगे, नीचे की साइड में क्रिएट पे क्लिक करेंगे।
क्रिएट पे क्लिक करने के बाद फ़ोटो सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर प्लस वाले आइकॉन पर क्लिक करके आपको अपनी गैलरी से फ़ोटो सेलेक्ट करने है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप अपनी गैलरी से जो भी फ़ोटो अपनी इस टेम्पलेट के अंदर ऐड करना चाहते हो, मतलब जिस भी फ़ोटो से आप वीडियो बनाना चाहते हो वो फ़ोटो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है ना। तो चलिए जितने भी फ़ोटो का ऑप्शन आ रहा है उतनी फ़ोटो हम यहाँ पर जो है सेलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। तो इतनी फ़ोटो हमने सेलेक्ट कर ली, छः फ़ोटो का ऑप्शन आया था, छः फ़ोटो हमने सेलेक्ट कर ली। अब गाइस हम डन पे क्लिक करेंगे, ठीक है ना। तो डन पे क्लिक करने के बाद हमारी फ़ोटो जो है यहाँ पर ऐड हो चुकी है। तो चलिए यहाँ पर टेम्पलेट में हमारी फ़ोटो जो है आ चुकी है। अब गाइस यहाँ पर इस एप्लीकेशन का अगर आपको वाटरमार्क रिमूव करना है तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। ऊपर की साइड में वीडियो लिखा हुआ आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ऐड को आपको वॉच करना है। उसके बाद यहाँ पर आप वाटरमार्क को रिमूव कर पाएंगे, ठीक है ना। तो चलिए हम यहाँ पर एक वीडियो को वॉच कर लेते हैं। तो जैसे यहाँ पर हम लोडिंग एड्स के ऊपर क्लिक करेंगे, ऐड को आपको कंप्लीट वॉच करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो वाटरमार्क रहेगा रिमूव हो जाएगा। तो गाइज़ यहाँ पर ऐड कंप्लीट हो चुकी है, हम इसे क्लोज़ करेंगे। क्लोज़ करने के बाद एक तो यहाँ से वाटरमार्क जो है हट चुका है, रिमूव हो चुका है, ठीक है ना। अब गाइज़ इसे अपनी गैलरी में कैसे सेव करेंगे, तो उसके लिए ऊपर की साइड में जो सेव वाला बटन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो do not back will prepare your video stay here. तो यहाँ पर हमारी वीडियो जो वो प्रिपेयरिंग हो रही है, मतलब यहाँ पर एक्सपोर्ट हो रही है। और गाइज़ यहाँ पर थोड़ा आपको वेट करना है जब तक हमारी वीडियो जो है गैलरी के अंदर सेव हो जाए, ठीक है ना। क्रिएट होने के बाद ऑटोमेटिकली ये वीडियो हमारी गैलरी के अंदर सेव हो जाएगी। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि वीडियो एप्लीकेशन को कैसे अपने फ़ोन में यूज़ करते हैं, कैसे वीडियो एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में वीडियो बनाते हैं और कैसे वीडियो एप्लीकेशन से कोई स्टेटस मेकर यहाँ पर आप तैयार करेंगे, ठीक है ना। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।